दोस्तों, आज मैं आपसे भी कहना चाहूंगा, हो सकता है आपके जीवन में भी आपके सामने बहुत सारे विरोधी हों, बहुत सारे दुख हों, परिशानिया हों, जब लोग आपका मजाग बनाते हों, लोग आपको असफल कहते हों, यह फिर अनेक परकार की परिशानिया, चिन्ताएं, बाधाएं, रुकाउटें आपके जीवन में हो। प्रन्तु आज सुभह में परमेश्यो का वचन कहता है। प्रेज लॉर्ड दोस्तों हम आपका स्वागत करते हैं आज सुभह की प्रात्ना में और इस समय होगा जब हम एक गवाई को सुनेंगे और गवाई के बाद हम प्रात्ना मेर वचन में जाएंगे। अंत में हम बीमारों के लिए और कोर्ना वाईरस से पीडित लोगों के लिए प्रात्ना करेंगे। आप हमारे साथ में इस प्रात्ना में बने रहीए। प्रव येश्व मस्ती आपको हर एक बीमारी से हर एक समस्या से चुटकारा देंगे। आए हम परमेशो के वचन के ओर देखते हैं और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूँ कि हमारा परमेशो हमें बचाने वाला परमेशो है। हमारा परमेशो हमें हर एक बीमारी से बचाने वाला परमेशो है। सत्रु से बचाने वाला परमेशो है। वे तुझ से लड़ेंगे परंतु तुझ पर प्रबल नहोंगे, क्योंकि मैं तुझे बचाने और तेरा उद्धार करने के लिए तेरे साथ हूँ, यहवा की यहवानी है, मैं तुझे दुष्ट लोगों के हाथ से बचाऊंगा, और उपद्रवी लोगों के पंजे से छुड का लूँगा, आमेन. उस सतान से तुझे बचाने के लिए मैं तेरे संग में हूँ. दोस्तों यह बात है उस समय की जब यर्मिया भुष्वक्ता परमेशो की सेवा कर रहे थे और वो पूरे देस में परमेशो के वचनों का परचार कर रहे थे, परंतु उन्हें इस सेवा कार्य में बहुत से वि परचान भी हो गए, निरास भी हो गए, तब परमेशो का वचन यर्मिया भुष्वक्ता के पास पहुचा, कि वे तुझसे लड़ेंगे तो सही कौन, उसके विरोधी जो सेवा कार्य में बाधा उत्पन कर रहे हैं, जो उसका मजाक बना रहे हैं, जो उस पर पत्थराओ कर रहे हैं, उन लोगों के लिए परमेशो का वचन कहता है, कि वे तुझसे लड़ेंगे तो सही, परन्तु तुझ पर प्रवल नहोंगे, क्योंकि मैं तुझे पीतल की एक दुरुड सहरपना बनाऊंगा, क्योंकि मैं तेरे संग में हूँ, तुझे बचाने के लिए और तेर विरोदी हों, बहुत सारे दुख हों, परिशानिया हों, जब लोग आपका मजाग बनाते हों, लोग आपको असफल कहते हों, यह फिर अनेक परकार की परिशानिया, चिंताएं, बाधाएं, रुकावटें आपके जीवन में हों, प्रन्तु आज सुभह में परमेशो का क्यों? क्योंकि परमेशो का वचन कहता कि तुझे बचाने के लिए मैं तेरे संग में हूँ, बाइविल कहती कि जितने भी हत्यार तेरी हानी के लिए बनाए जाएंगे, उनमें से तुझ पर कोई भी सफल न होगा, क्यों? क्योंकि परमेशो हमें बचाने के लिए हमारे में हैं इसलिए दोस्तों आप डरे नहीं आप घबराएं नहीं यदि आप विपत्यों में हैं यदि आप समस्याओं में हैं यदि आप यर्मिया भाउश वक्ता की तरह अनेक परकार के विरोध का सामना कर रहे हैं दुखों का सामना कर रहे हैं परिशानियों का सामना कर रहे ह तो आप निरास न होएं, आप डरें नहीं, आप घबराएं नहीं, बलकि ऐसे समय में आप इस वचन को याद रखें कि परमेश और मेरे संग में है, मुझे बचाने के लिए, मेरा छुटकारा करने के लिए, आपके वल इस बात पर भरोसा रखें कि दुष्ट चाहे आपके व आइए हम सब मिलकर आज की सुंदर सुभा में परमेश मसी से परातन करें, दोस्तों आप हमें फॉलो कर सकते हैं ट्यूटर, इंस्टेग्राम और फेस्बुक पेज पर और हम उसमें आपके लिए परातन करें, आपको उचसाहित करना चाहते हैं कि आप अपनी परिशानियो के लिए अपने जीवन के उन समस्याओं के लिए जिसको देखकर आप बहुत जादा परिशान हैं प्रभु के सामने रखें उससे प्रात्न करें ताकि वो आपकी सुनकर आपकी जीवन में कारे करें जीवित अनुग्रह कारी पिता परवीश्य प्रभु इस सुन्दर समय के लिए पिता हम आपका हिर्दे से धनिवाद करते हैं आपकी महीमा आपकी बढ़ाई आपकी प्रशंसा करते प्रभु जी सच में प्रभु आपके जैसे महान उत्तम और प्रेम करने वाला कोई भी नही प्रभु आप ही तो प्रभु हमारे भजन का विशे हैं आप ही हमारे तारीव के काबिल है परमेश्व पिता क्योंकि प्रभु आपके जैसा कोई नहीं आप सर्वोत्तम है आप सिस्टी करता है आप पालन हार है प्रभु हम आपका धनिवाद करते हैं पिता धनिवाद के आ आप हमारे बचाने वाले हमारा चुटकारा करने वाले हमारे विरोधियों से हमारी ढाल बनकर लड़ने वाले परमेश्च्वर है खुदा हम आपका धनेवाद करते हैं प्रभू ये शुमसी आज की सुभा में आपके सम्मुकाते हैं अपने आपको खाली करके शुन्य करके प भाइ भेनों के संग में इनके परिवार इनके बच्चों के संग में बनी रहे प्रभू एक एक जन तुझ में आज की étaerst में आच kanssa होने प्रभू धन्यवाध। जिसके द्वारा आपने अमने बातचीत करतथे हैं प्रबु क्योंकि आप ऐसे पर्मीशर जो इपने लोगों से बातचीत करते हैं दोस्त की तरह प्रबु धनिवाद कि आप तेरा बचाने वाला, मैं तेरे साथ में हूँ, hallelujah, yes my lord, आप हमारी ओर है प्रभू, आप हमारे साथ में है प्रभू, किसी भी विरोधी को प्रभू, आप हमें घात नहीं करने देंगे, आप हमें नस्ट नहीं करने देंगे, आप हमारी हानी नहीं होने देंगे, क्योंकि आप हमें बचाने के लिए हमारी धाल बन कर खड़े हैं परमेश्वर हम धन्यवाद करते हैं प्रभू आज यह सारी बात है यह वचन उत्साहित होने वाला है कि तू हमारी और है प्रभू धन्यवाद कि तू हमें बचाने के लिए हमारी और है हर एक महामारी से हर एक विपत्ति से हर एक दुष्ट से प्रभू हमें बचाने के लिए हमें प्रोटेक्ट करने के लिए आप हमारे साथ में हैं प्रभू इस बात पर हम बिलीव करते हैं इस बात पर हम विश्वास करते हैं परमेश्वर हम आपका धन्यवाद देते प्रबु प्रात्न करते प्रबु जितने भी लोग प्रबु आज की सुभा में इस वचन को जिनों ने सुना है लड़ फादर उनके हर एक विरोधी से हर एक महामारी से हर एक प्रबु दुष्ट की योजना से आप इन लोगों को प्रोटेक्ट कर यदि दुष्ट प्रभू इनके शरीर को, इनके जीवन को, इनकी फैमिली को घात करने पर है प्रभू, येशु मसी के नाम से दुष्ट के वो कारे इनके परिवार से नस्थ हो जाएं प्रभू, क्योंकि तु इने बचाने के लिए तेरे स्वर्गदुतों का पहरा प्रभू इनके इर्द गिर्द है प्रभू जी, आपने कहा है कि मैं तुम्हारे निमित स्वर्गदुतों को आज्या दूँगा, वे तुम्हें हाथो हाथ उठा लेंगे और तुम्हारी रक्षा करेंगे, हालेलुए, येस मालोड, हमें प्रोटेक्ट करने के लिए आप हमारे साथ म हम करते हैं प्रभू इस मालोड धने वाद पीटा, आज के दिन में जितने भी भाई-बेंग घर से बाहर निकलते किसी भी काम को करने के लिए, येश्यमसी नासरी के नाम सब की सुरक्षा दाएरे में रखते हैं, आपने सुरक्षित लेकर जाएं, और सुरक्षित घरों को लेकर आएं परमेश्वर जितने लोगा हॉस्पिटल्स में ड्यूटी कर रहें कंटिनेसली कोवड पेशिंट्स को प्रभू ट्रीट करें लौड फादर उन डॉक्टर नर्स को और जितने भी प्रभू हॉस्पिटल स्टाफ है प्रभू उन्हें आप प्रभू प्रोटेक्ट लोगों की लिए यीए भाई बहनों के लिए प्रातन करते पिता उन बच्छों के लिए प्रातन करते प्रभू ये नाम से उनके शरीर से वायरीस का हरेक नश्ट हो जाओ फ्रभू ये उन्करीस को करें इम्मुनिटी पावर को बढ़ाएं प्रभू सांस लेनी की प्रॉब्लम दूर हो जाए ये प्रभू जो भी ऑक्सिजन लेवल कम हो गया है येशु के नाम से वह इंक्रीज होने पाई पिता धनिवाद करते हैं परमेश्व मैं प्रातना करते हूं प्रभू जो लोग जो बच्छी प्रभू बहुत जBob करें o के नाम से आपने बीमारी के जगापर अपने सरों पर हाथ रखे है इस बीमारी के नाम लेकर उसे जाने के अगय दें धनिवाद करते परमेशु पिता इस समय मैं आपके बेटे बेटे जिन बीमारीयों के नाम लेकर अपनी बाड़ी से जाने के अगय दे रहें येशु के नाम से अब यह और इसी वक्त आप unprecedented निस परश करें और वो बिमारिया नस्ट हो जाएं, मौन की तरब भी घलकर निकल जाएं, येशु के नाम से, thank you Father, आपकी इस पून चंगाई के लिए, for your complete healing Lord Jesus, we praise you Lord Father, thank you, you are our healer Lord Jesus, धनिवाद करते Father, धनिवाद करते प्रभू, मैं प्रातना करती हूँ, कि आज की सुन्दर सुभा में सुख शांती समरिद्धी आप इने दे प्रभू, येशु मसी, अच्छा स्वास्ते आप इने दे प्रभू जी, वचन प्रातना और संगती में इने बढ़ाएं प्रभू जी, और प्रभू तेरे वचन के अनुसार ये इस बात पर बिलीव करें कि तुने बचाने के लिए इनके स प्रभू जी, उन लोगों से जो इनकी हानी की योजना बनाते हैं, उनसे आप इने प्रोटेक्ट करें प्रभू, धनिवाद प्रभू जी नोने भारी नुकसान इस समय देखा है, प्रभू, येशु मसी, आप उसकी भरपाई करें परमेशु पिता, जितने भी भाइबन अ परिवारिक समस्याएं, हर एक प्रभूम चली जाए, येशु के नाम से जो भाइबन अपनी मैरिज के लिए परिशान है, येशु के नाम से उनका मैरिज होने में साहता करें, जो काफी समय से लाइफ पार्टनर के लिए इंतजार कर रहे हैं, येशु के नाम से प्रभू आप उने अच्छा लाइफ पार्टनर दे प्रभू, धनिवाद करते परमेश्व पिता, प्रभू जिनके उपर परिवार की जिम्मेदारी है प्रभू, येशु आपसे विंती करते हैं, कि प्रभू अपने परिवारी के जिम्मेदारी को अच्छे से निभा सके, हम विंती करते उन लोगों के लिए जिनों ने आपके राजी के उन्नती के लिए प्रभू अपने बीज़ को बोया है ये आशिशों की वर्षा आप उन पर करें प्रभू सुर्ग के जरों के आप उनके लिए खोल दे पर मेश्वर उनके खत्ते सदा भरे रहे अंजल के भंडारों पर आप आशिज दे और किसी भी भली वस्तु की घटी कमी उन्हें और उनके परिवार को नहोने पाए प्रभू धन वाद करते कि आपने हमारी विंति निवेदनों को सुना येशु के नाम से मांगते हैं आमेन आमेन और आमेन